खबर रुड़की से है जहां पूर्व सैने कर्मी के बंद पड़े आवास से चोरों ने लाखों के जेवरात और नगदी पर हाथ साफ कर दिया बतादे कि घटना के वक्त सैने कर्मी पर विवास है देरादू निस्ति सरकारी आवास में थे उन्होंने चोरी की घटना अपने घर में लगे CCTV के माध्यम से मुबाइल पर देखी तो रुड़की आ गए पीड़ित ने पुलिस को तहरीर दे कर मामले में कारवाई की मांग की है दरसल रुड़की गंग नहर कोतवाली श्वेत्र के सुभाष नगर निवासी सुनील भधोला ने बताया कि वो एक्स आर्मी मैन है जो रिटार होने के बाद मिलिट्री इंजिडिरिंग सर्विस दहरादून में कारेरत हैं अपने सरकारी अवास पर थे तबी दोपहर करीब देड़ बजे उन्होंने अपने मुबाईल पर देखा कि उनके घर में कुछ अग्यात व्यक्ती गेट बंद कर रहे हैं इसकी सूशना उन्होंने तुरंट पुलिस को दी बता दे कि घर से चोर तीस हजार की नगदियों और लाखों के जेवरात लेकर फरार हो गए वहीं सीसी टीवी फुटिज के अधार पर पुलिस जाच में जुटी है यह पूरा मामला क्या है इसको लेकर एक बार पूरी जानकारी कि बिल्कूब आपको बता दूळो कि दुरूटी गंगा है कोटवाली चेतर का यह पूरा मामला है जहां पर सुभातमेद्र में दो अध्यात चोर एक ऺर के अंदर परवेस करते हैं जिसके बाद जो सेने करमी है जो पूरु सेने करमी है वो अपने पंस्तर में देयनादून में मौदूद थे जिसके बाद अचानक ही जो वहाँ पर दो अख्यास लोग गेट फांते वे दिखाई दिए उसके बाद इस्थानी कुरिज को सुतना दी इसके बाद मौके पर जो लेकर तो आसपास की जो लोग है उनकी किस तबीकी की प्रतिक्याएं सामने आ रहे हैं शोवी की वारदात को लेकर देखे आखो बता दू कि दो पहर का समय था और उनका तमान वोग ये कहना है कि तमाम जो आसप्रोश की लोकेल का ये कहना है कि सब अपने घरों के अंदर मौजूद है तो आज़ाने की जो ताथी चोर थे तो उनोंने इसी चीज का मौखा जो मौखा उठाकर वहाँ पर सुन्सान जगे का मौखा उठाकर वो अंदर भूसे और जिसके बाद उनोंने तथीज के साथ वहाँ पर चोरी की गरतना को अंजाम दिया और वही जो है पुलिस का ये भी कहना है कि जो ये चोर है ये बड़े ही शासरी किसम के हैं जिस तरीके दे सिर्फी टीवी पुटेज की माद्गम से देखा गया है कि पहले वहाँ पर रेकी की जाती है आजपार देखा जाता है कि कोई वहाँ पर मौझूद तो नहीं है प्रवेश करते हैं और जिसके बाद समान ताले तोड़े गए और फिजोरों के लोकर की तोड़े गए जिसके बाद तीस हजार रुपे की जो नगदी है उज़े सामन ठीक है सलमान मलेक आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ चुड़ने के लिए और तमाम एहम जौनकरी हमारे साथ इस खबर पर साजा करने के लिए जिस तरीके से आप देख सकते हैं कि रुड़की में बंद मकान में चोरों ने वारदात को अंजाम दिया साती आपको